Hello guys, welcome back to Mastermind Study channel. तो चलिए, अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन तब सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो आज का टॉपिक जो है circulatory system है और हम इसमें Structure of heart देखेंगे और कहाँ लेवल लेवलिंग देखेंगे स्ट्रक्चर, तो कैसे होता है इसका लेवलिंग। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यही है हमारा heart फ्रेंड्स, और इसी पे बेस्ड पूरा heart हम लोग पढ़ेंगे। तो कितना कॉम्प्लेक्स डायग्राम लग रहा है ना, तो इसमें से कोई हार्ड नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग आराम से पढ़ेंगे, सारा इजी है फ्रेंड्स, सारा इजी। तो चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं यहीं पे। तो इसे हटाते हैं, हम लोग एक रफ डायग्राम लेने वाले हैं, जो ये देख रहे होंगे फ्रेंड्स, ये रहा हमारा रफ डायग्राम। तो हम लोग इसे में हम अपना रफ, रफ डायग्राम में पूरा पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम लोग क्या पढ़ेंगे, तो सबसे पहले ये जो स्ट्रक्चर है, तो सबसे पहले आपको ये याद रखना होगा, आप जो जिस heart को देख रहे हैं तो उसका इस साइड जो होता है, इस वाले साइड, तो ये हो जाता है हमारा लेफ्ट, ओके, डायरेक्ट अपोजिट हो जाता है, और ये वाला साइड हो जाता है लेफ्ट और ये वाला साइड हो जाता है राइट, हम लोग का ये वाला साइड राइट हो जाता है। ओके, आपको ये तो ध्यान में रखना होगा सबसे पहले। उसके बाद, उसके बाद जो हम लोग को ध्यान में रखना होगा, उसके बाद हम लोग का सबसे फर्स्ट ये वाला है, ये जो, ये जो चैम्बर दिख रहा है ना आपको, ये है left auricle, left auricle L S इसको डिनोट करते हैं। और ये जो देख रहे हैं ना, ये है आपका right auricle, right auricle, and this one is हो गया, this one is left ventricle and this one is right ventricle. Okay, this one is right ventricle. सबसे पहले आपको ये ध्यान में रखना होगा। उसके बाद, उसके बाद ये देखना है, तो ये क्या है, तो ये है हमारा inferior vena cava, this one is inferior vena cava, okay, and this one is superior vena cava. तो आपका पूरा डायग्राम एकदम इजी है फ्रेंड्स, आप इसे बहुत इजी तरह से बना सकते हैं। And this one is S A node, ओके, एंड ये जो है ये हमारा है, ये जो देख रहे हैं ना फ्रेंड्स, ये है वैल्व्स। तो इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है सेमी ल्यूनर वैल्व्स, इसका नाम है सेमी ल्यूनर वैल्व्स। और ये, ये जो हमारा है ना friends, sorry, this one is semilunar valves, गलती से मैंने इसे कह दिया, sorry. This one is semilunar valves friends, and this one is bicuspid valves, tricuspid valves, sorry, tricuspid valves. Okay, इसका ट्राइकस्पिड वैल्व्स नाम क्यों पड़ा? क्योंकि इसमें तीन वैल्व्स होते हैं, एक, दो और तीन। तो यहाँ पे आप इसे बोल सकते हैं three valves. Okay, and this, this is another name, right atrioventricular valves, right atrioventricular valves. Okay, and इतना क्लियर है? ओके, एंड यहाँ पे एक स्ट्रिंग होता है, this all one is strings. तो ये स्ट्रिंग्स जो होता है काफ़ी मजबूत होता है, और ये जो होता है जिस यहाँ पे ट्राइकस्पिड वैल्व्स है इसको सपोर्ट प्रोवाइड करता है, सपोर्ट प्रोवाइड करता है। ओके, तो इसका नाम है टेंडन्स या heart स्ट्रिंग, heart स्ट्रिंग। आपको टेंशन नहीं लेना है, काफ़ी इजी है, आपको सिर्फ देखना है। ये आपको heart को सपोर्ट प्रोवाइड करता है। ओके, एंड ये जो देख रहे हैं ये वाला, तो ये है हमारा प्यूपिलरी मसल, पेपिलरी मसल। ये जो टेंडन्स होता है ना वो पेपिलरी मसल से अटैच होता है, अटैच होता है। ओके, एंड ये, ये जो आप गोल सा देख रहे होंगे ये है हमारा AV node, AV node. Okay, and this one is, यहाँ से ब्लड पास आउट होता है, and this one is aortic, aortic. Okay, and यहाँ से भी ब्लड पास आउट होता है, तो इसका जो नाम है पल्मोनरी, atrium, arteries, sorry, this one is pulmonary arteries. Okay, and ये, ये जो आप देख रहे होंगे, ये तीन जो वेल्व्स हैं, इन तीनों वेल्व्स का नाम है पल्मोनरी वेन। तो आप सोच रहे होंगे इसका नाम है पल्मोनरी आर्टरी और इसका नाम है पल्मोनरी वेन, क्योंकि इसमें जो ब्लड होता है, इसमें जो ब्लड होता है यहाँ से पास आउट होता है, heart से पास आउट होता है, यानी कि heart से बाहर की ओर जाता है लंग्स में, heart की बाहर की ओर जाता है लंग्स में। ओके, लंग्स में जाता है। इसीलिए इसका एक बात याद रखिएगा, जितना भी ब्लड जो होगा heart से बाहर जो ले जाएगा उसका नाम होगा आर्टरीज। ओके, और जो heart के अंदर लेके आएगा उसका नाम होगा वेन। तो यहाँ पे ये बाहर लेके जा रहा था, इसीलिए पल्मोनरी आर्टरीज, एंड ये, आ, बॉडी पार्ट से heart के अंदर लेके आ रहा है, उसका नाम है pulmonary vein. Okay, and this one is string, same है। और ये जो वेल्व्स हैं, ये वेल्व जो है इसमें दो ही, दो ही ल्यूनर होते हैं, दो, दो ही ल्यूनर होता है, इसीलिए इसका नाम है bicuspid valves, bicuspid valves and mitral valves, and mitral valves. या इसमें दो वेल्व्स ही प्रेजेंट होते हैं। ओके, इसमें दो वेल्व्स ही प्रेजेंट होते हैं। तो इतना आप समझ गए होंगे। एंड दिस वेल्व्स, ये जो आपको दिख रहा है, तो ये वेल्व्स का नाम है semi lunar aortic valves, semi lunar aortic valves. Okay, semi lunar aortic valves. तो इतना आप समझ गए होंगे। And this space, this space is known as cardiac septum, cardiac septum. तो इतना आप समझ गए होंगे फ्रेंड्स। तो अब सबका पहले तो लेवल दिखा देंगे, उसके बाद उसके बारे में डिस्कस करेंगे। ओके, उसके सबसे पहले इसका जो होगा वो दिखा देंगे, उसके बाद हम इसका डिस्कस करेंगे। ओके, तो टेंशन नहीं लेना है, हम सब समझाएंगे। तो ये हो गया, ये हो गया। तो एंड दिस वन इज, ये जो आपको दिख रहा है दो डॉट टाइप का, तो ये होता है, ये होता है कोरोनरी एट्रियम, एट्रियम। इसी के वजह से हार्ट अटैक आता है। ओके, इसी के वजह से हार्ट अटैक आता है। एंड जो डॉक्टर लोग होते हैं तो इस हार्ट अटैक को ना बोल के ये बोलते हैं coronary sinus, coronary attack. Okay, coronary attack. तो इतना तो आप समझ गए होंगे, तो काफ़ी इजी था तो समझ तो गए होंगे। तो हमारे जो नेक्स्ट है, तो लगभग हम लोगों ने इसमें सारे डायग्राम्स तो फिलफुल कर चुके हैं। तो अब इसके जो साइड साइड में एक बहुत ही हार्ड कोटिंग होता है, बहुत ही hard coating. Okay, तो वेरी हार्ड कोटिंग पूरे हार्ट में होता है। ओके, पूरे हार्ट में बहुत ही हार्ड कोटिंग होता है। तो इस कोटिंग का जो नाम है उसका, उसे कहते हैं पेरिकार्डियम, पेरिकार्डियम। ओके, एंड इसके और इसके जो बीच में जो एक फ्लूइड होता है, पूरे में भरा हुआ होता है fluid. This fluid is known as, this fluid is known as pericardium fluid, pericardium fluid. तो आप समझ गए होंगे, this fluid is known as pericardium fluid. ठीक है, इतना तो आप समझ गए होंगे। तो अब चलिए हम सब पे सबका जो डिफाइन होता है वो हम आपको करते हैं। ये जो है टेंडन जो हमारे जो वेल्व्स हैं उसको अटैच करके रखता है, और ये जो है हमारा मसल है, this is known as papillary muscle, जो हमारा जो टेंडन्स है उसको पकड़ के रखता है, बांध के रखता है। Okay, and this is S A node. S A node जो इलेक्ट्रिक सिग्नल जो स्क्वीज या स्क्वीज करने के लिए बोलता है, और दिस इज एवी नोड, तो ये उसके डायरेक्टली अपोजिट वर्क करता है। Okay, and this one is coronary arterium, जो हार्ट अटैक जो आता है वो इसी की वजह से आता है। और this is superior vena cava, जो जितना भी ब्लड होता है बॉडी पार्ट का, तो उसमें ऊपर की तरफ जितना भी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है वो ऊपर की तरफ से आता है, जो सुपीरियर वेना कावा लाता है। ओके, और जो जितना भी ब्लड डीऑक्सीजनेटेड नीचे की तरफ होता है बॉडी पार्ट के, तो वो इन्फीरियर वेना कावा लाता है। ओके, And this is semilunar valves. जब इसमें, जब राइट ऑरिकल में ब्लड, ब्लड भर जाता है तो ये, ये जो वेल्व्स होता है प्रेशर लगाता है, ये जो ब्लड होता है इस पर प्रेशर लगाता है तो ये खोलता है। उसके बाद इ-, इसका जो जितना भी ब्लड होता है सारा का सारा ब्लड इसमें चला जाता है। ओके, एंड, uh, इसमें चला जाता है जब, तो ये तो जो वेल्व्स होता है ये क्लोज हो जाता है ऊपर की तरफ। ओके, एंड, uh, इ-, इसमें भी जितना भी ब्लड होता है तो ये भी तो कहीं निकलना चाहेगा, तो ये जो वेल्व्स होता है, ये वाला वेल्व यहाँ से ये ऊपर जाता है और ये वेल्व्स यहाँ पे धक्का लगाता है तो ये खुल जाता है। और ये इतना जितना भी वेल्व्स होता है तो ये जो वेल्व होता है, ये valves, this is, uh, tricuspid valves. Tricuspid valves produce lub sound, lub sound. जो जब भी आप देखते होंगे जब heart बीट होता है तो ये साउंड प्रोड्यूस होता है, लब डब लब डब ऐसे ये साउंड प्रोड्यूस होता है। And this is lub and second sound will be dub. तो ये जो साउंड प्रोड्यूस होता है इसी की वजह से जब ये खुलता है तो लब साउंड, और जब ये वाला, ये वाला जो अथी है ये ऊपर की ओर जाता है, ऊपर धक्का देता है, तो ये वाला खुलता है तो डब साउंड प्रोड्यूस होता है। तो this, uh, tricuspid produce lub sound and semilunar valves produce dub sound. Okay, तो इतना आपको क्लियर हो गया होगा। फिर जितना भी ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो हमारा लंग्स से आता है वो हमारा पल्मोनरी वेन लाता है, पल्मोनरी वेन लाता है। ओके, और ये हमारा heart में लाकर दे देता है। और यहाँ जो वेल्व्स होता है एकदम सेम फंक्शन इसी की तरह यहाँ भी वही होता है। और ये जो जब साथ ही में होता है, ये दोनों जो होता है ना फ्रेंड्स, ये और ये दोनों का जो खुलना या बंद होना दोनों साथ ही में होता है। जब ये खुलता है तब ये खुलता है, जब ये बंद होता है तो ये भी बंद हो जाता है। Okay, and this control by S node and A V node, ये कंट्रोल करता है एसी और ए वी नोड। यही दो जो है यही हमारा heart का जो फंक्शन है उसको कंट्रोल करता है। तो इतना आप समझ गए होंगे, तो इतना समझ गए होंगे तो आगे बढ़ते हैं। तो हमारा जो ये आप सोच रहे होंगे यहाँ पे जो मसल है ये काफ़ी कम है और यहाँ पे मसल जो है ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पे तो ब्लड आता है डीऑक्सीजनेटेड, तो यहाँ से लंग्स में भेजना है तो पास ही में लंग्स होता है, तो लंग्स में तो धीरे से भी स्क्वीज करेंगे तो चला जाएगा। लेकिन यहाँ पे, यहाँ पे जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है तो पूरा बॉडी पार्ट में पहुँचाना होता है, तो यहाँ पे तो ज़्यादा जोर से धक्का मारना पड़ता है, ज़्यादा जोर से, तो ज़्यादा जोर से धक्का मारेंगे तभी ना पूरा बॉडी में ब्लड पहुँच पाएगा, ऊपर की ओर नीचे की ओर। तो यहाँ पे इसीलिए ज़्यादा जोर से झटका, तो यहाँ पे झटका लगता है तो कहीं ये, आ, ब्रस्ट ना कर जाए, ब्लास्ट ना हो जाए, इसीलिए यहाँ पे जो मसल्स होता है वो काफ़ी मोटा होता है। ओके, इतना आप समझ के होंगे। तो मुझे आशा है आपको आप, आपको समझ में आ गया होगा। तो अब हम नेक्स्ट बढ़ते हैं। जो ये आर्टरीज होते हैं, ये आर्टरी जो होता है ऑक्सीजनेटेड ब्लड को पूरे बॉडी पार्ट में ले जाता है, पूरे बॉडी पार्ट में, और डिवाइड कर देता है, हमारे सब सारे सेल को मिलता है। ओके, तो इतना समझ गए होंगे। तो अब यहाँ पे सेमिल्यूनर वाल्व्स क्या होता है, तो ये सारा ब्लड ऑक्सीजनेटेड ब्लड यहाँ आता है, उसके बाद जो पंप होता है ये स्क्वीज करता है, जिस तरह से स्क्वीज करता है तो ये सारा ब्लड यहाँ से यहाँ से पास आउट हो जाता है, कुछ ऊपर की ओर चला जाता है, कुछ नीचे की तरफ, तो सारा बॉडी पार्ट में ब्लड चला जाता है। उसके बाद सारा को ब्लड मिल जाता है और सारा को ऑक्सीजन मिल जाता है एंड फूड मिल जाता है। तो यही होता है हमारा आ, और आयोटिक वाल्व्स। ओके, तो चलिए आपको इतना समझ में आ गया होगा। तो हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन दबाकर सब्सक्राइब जरूर कर दें ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके फ्रेंड्स। तो थैंक यू, क्योंकि हमें भी इसमें बनाने में बहुत मेहनत लगती है और अभी तक मेरे इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो कर दें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इतना तो समझ गए फ्रेंड्स। अब बोल सोच रहे होंगे कि ये जो होता है ये किस लिए होता है, ये क्या चीज़ कहता है इसे, आ, पेरिकार्डियम। ये पेरिकार्डियम क्या करता है, तो ये बॉडी वॉल करता है, हमारे हार्ट को सपोर्ट करता है। मतलब एक तरह से सेल वॉल जिस तरह से होता है उसी तरह से ये भी कार्डियक पेरिकार्डियम जो है ना वो हार्ट को सेल वॉल की तरह से काम करता है। ओके, और इसके बीच में एक फ्लूइड होता है, this known is pericardium fluid. ये भी आपका हार्ट का प्रोडक्शन करता है, प्रोटेक्शन करता है। And this one is left ventricle, right ventricle. तो आप समझ गए होंगे फ्रेंड्स। तो मैं इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया मेरे इस चैनल को तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। तो थैंक यू फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही।